आप सभी का सोगात है हमारी आज की ने वीडियो मेरा नाव है जग दिस वार के आज आज की वीडियो आप सभी के लिए काफी जादा खास होने वाले मेरे पीछे आप देख सकते हैं जो भी बोलते हो कमेंट करके बताइए आपने आप इसका क्या साइज रहने वाला वह भी मैं आपको बताने वालों किस तरीके से बना के तैयर किया सकता है वह सब कुछ इस ग्राउंड कवर किया गया है इसमें कितना कपड़ा लगेगा और कितना साइज रहेगा किस तरीके से बनाना चाहिए कैसे सपोर्ट देना चाहिए सब कुछ जानने के लिए वीडियो देखिएगा तो कि इसमें काफी ज्यादा हाडवर्क लगता है और काफी अच्छी तरी पर अब करने के लिए टीटेल के साथ बताने बाता हूं और इस तरीके के जो काम है अगर आप सीखना चाहते हो कि आप हमारे हैं पर चाहिए सकते हो टैनिक वे यह यहां पर आप जो ग्राउंड देख रहें गाइस इसी ग्राउंड में वोग जीव बन के तयार होने वाला यहां पर टेंट के पाइप लगा दिये गए हैं और बीचों बीच भीच जो खम्मा आप देख रहा है इसी खम्मेसे हम इसको लगाने वाले हैं जो गजीव बनाने वाले हैं तो इसी से पूरा कपड़े को इसमें लगाते जाएंगे बनाते जाएंगे साइज बगएर सब कुछ मैं आपको वीडियो पूरा देखिए अगर गजीब हो आप बना के तयार करने वाले हो सीखने चाहते हो बनाना चाहते हो क्योंकि इसका काफी जादा रेकॉर्मेंट रहता है और हर कोई इसे इजली बना के तयार नहीं कर सकता है सबसे पहले आप समझ लीजिए जो कपड़ा हम इसमें लगाने वाले है वो रोटू का कपड़ा है आपको इजली 15, 16, 17, 18 सभी जगे पर अलग रेंज हो सकता है इतने रुपए का मीटर में मिलता है मतलब 16, 17, 18 रुपए मीटर में मिल जाए गा उसके बाद टेंट वाले पाइप जो हैं गा इस हमने पहले को वाले पायप को आप सपोर्ड भी देंगे वाले आप सोच किसता है काफी जादा है भी हो जाता है अगा हावा चलता है तो पूरा खड़के निकलके फिक जाएगा और आपका पैसा-बेस्ट चला जा भी है वो भी नजर ना आए उसके बाद मैं बता देना चाहता हूं बीचो भी ये खंबा लगा हुगा इस बज़े से हम इसमें सीधा कस रहे हैं उसमें रोड का फ्रेम भी बना हुगा जिसमें हम कस देते हैं और अगर नहीं होता है तो आपको पंद्रह फिट की हाइट पे च चार पैर वाला केनोपी खड़ी करनी पड़ेगी है कोई गजीव भी बोलता है और अलग-अलग नाम से जाना जाता है गाइस मैं उसको बता देना चाहता हूं आपको बीचो बीच कुछ ना कुछ ऐसा करना पड़ागा जो उंची हाइट कर रहेगा और नीची साइड अप जाए और टेंट वाला पाइप है आप चाहें तो ट्रस का भी यूज कर सकते हो उसका जो गोला कर में नवा ना कर रहे हमें एक बॉक्स की से में इसे बना के तैयर कर रहे हैं चालीस फिट कर रहेगा गजीव का जो साइज है गाइस चारो तरफ से साट वाई साथ है और आट कर सकता है गाईस देखिए अभी कपड़े को टेंट वाले पाइप पर कसने के बाधर सीधा यहां पे दे दिया जाता है किल और बात करेंगा एक पाइप में करीब 4-5 कपड़े आने वाले हैं क笌ड़े की कितनी चोड़ाई है कितनी लेंद świ ऐस साथ और बीच में कितनी लंबाई है कितनी दूरी रखी गई यह वह भी देखना पड़ेगा और इसमें साथी सांस सपोर्ट भी बहुत जादा जरूरी है क्योंकि अगर हवा चलता है तो इसमें कोई सपोर्ट नहीं होने पर यह पाइप जो है उखड़के निकल के फिक जाएगा इस अभी देखिए कपड़े को इस तरीके से कश्टे जा रहे हैं कपड़ा वही है गाई काई जो तरीके करते हो ट्रस्प पे लगाने के लिए यहां पर देखिए कश्टे जाना है और किसी तरीके का समंदव्ड सबहाल रहता है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए कोई नह है complete हो चगा है तयार हो चगा है आपको एक तरफ से भी Yoo कर सकते हूं इसे बनाने के लिए घृज एक दिन पूरा लगा है और जो वीडियो आभी देख रहा है फंद्रा मिट का यह वीडियो आप एक घंटे का वीडियो था इसमें edit करने के बाद 15 मिट में आया है और जो गजीव आप बनाने वाले हैं उसमें आपको करीब 5-6 लल के लगने वाले हैं और आप इसे दिन भर में बना के तयार करोगे अभी देखिए इसमें support लगने लगा है तो टेंड का pipe यहां पे गड़ा हुगा है उसके corner पे कसा है उसको सीधा एक पेड़ में गस दिया है अगर पेड़ नहीं होता है ये एक ground में है मतलब वहाँ पेड़ था तो हमने उसमें support दिया है अगर नहीं होता है तो आपको वहाँ पे टेंड का pipe गड़ाना होगा और गहरा गड़ा करना पड़ेगा उसमें इसको support देना पड़ेगा देखिए, यहां पर जगा जगा पर इस तरीक के जो garden है उसमें पेड़ थे तो उसमें हमने इसमें support दे दिया है जिससे इसका कोई दिक्कत नहीं रहा है, पेड़ की काफी ज़ादा मजबूत जड़े रहती हैं, उसमें इसको पकड़ लिया ह तो यह पूरा ग्राउन को पहले सपोर्ट दिया गया इतना लग जाने के बाद एजली हमको समझ में आ गया इसको सपोर्ट देना पड़ेगा इतना सा अभी देख रहे आप आधा भी कंप्लीट नहीं हुगा है और यह जो पाइफ हैं यह निकलने लगे थे गाइस इसलिए हम प्रफद को मद गोड़ा आप देन लया हुगा जो का रहे हैं जो आप को मैं बताया हूं जो कपड़ा की जगह है किस तरीके का पार्टी रेकॉर्मेंट कर रहा है उसे साफ से इसका चार्ज बगर भी आगे मैं बता दूंगा तो वीडियो देखते रही है गाइस अभी देखिए इतना कंप्लीट हो चुका है सिंपल सीधा रहेगा कपड़ा जो रहेगा गाइस आपको उपर जो बीच और बीच यहां पर लगा हुगा है वहां पर आप चाहों तो चौकर में कोई कैनोपी खड़ा कीजिए नहीं तो आपको गाइस इसमें आपको जो खंबा लगा हुगा है उस तरीक कोई चीज मिलता है तो आप उससे सपोर्ट ले सकते हो कपड़े को बांधने के लिए और फोटोग्रास में आपको देखा देता हूं उस तरीके के सपोर्ट भी लग सकता है देखी कुछ इस तरीके से आपको लगने वाला और कहीं कहीं पे अभी रेडी नहीं होगा है वागी अभी कपड़ा इसमें लगता जा रहा है इस तरीके से आपको लगेगा इसके अब यहां पर फिलावर लगा सकते हो इसलिए अगर आपने कभी देखा वोगा जाता है आपको बनने के बाद यहां पर देखिए लड़का इसकी टैचिंग कर रहा है आपका गजीव वह कंप्लीट होता है उसको वाद इसकी टैचिंग उसको आपको टाइट भी करना पड़े कपड़ाकाफी धीला होता जाता है वी अभि ए सबीपुरा फूरा है में लग गया है इसमें अभी लड़का फूरा इसका साइड से टचिंग कर रहा है एक लड़का पहले आपने देखार फ॥्ता कर रहा मतलब की सब्सक्राइट का लग फुरह को कपड़े होता हुआ है क्प बाद हम इसमें सीलिंग बगैरा बनाने वाले हैं यह जी वह आप देख सकते हो इस तरीके से बनने वाला है बीच में जाकर एक जगह पर यह कपड़ा कस्ता जाएगा और साइड में पूरा कप्ला उतर जाएगा आप चाहें तो नीचे पाइप लगा कर कपड़ा नीचे भी एनने और पर रहताए यहां पर हम टेंट वाले जो पड़े रहती हों से इसको पेक करने वाले मतलब इसको पूरा पर पक करके पार्टी के रिकॉर्मेंट पे इसको हम ने पूरा पाइक कर द restrictर इनन्दर बी कि बनाया गया है वसका वीडियो अलग से बाते जा जा रहें कोई सबाल रहता है तो आप हमें कमेंट कीजिए उसका आपको रिपलाइ भी मिल जाएगा अगर आप कमेंट करते हो तो आपको सभी चीजे आगे बताई जाएंगी गाइस अभी देखिए हम इसमें सीलिंग बनाने लगे हैं सिक्के का सीलिंग बनाया जा रहा है सीलिंग जाता हो इस तरीकी के रसी कस लेते हैं उसमें सिक्के जो आते हैं उसका यूज करके इसमें कस दिया जाता है आप चाहें तो इस तरीकी का सीलिंग आप भी मना सकते हो बिस्टेडिया लगा सकते हो पत्ती लगा सकते हो जो सभी सीलिंग बनती हैं इसी तरीके से नॉर्मली तैयर की जाती है guys, यह आप देख सकते हो आपके सामने यह पिर आप बनानी जा रहे है सीलिंग बन जाने के बाद guys आपको इसको टेंट वाले जो पाइप हैं उस पे कस देना है और इसको आप इसको इसमें लगाते जाएंगे अभी सीलिंग बना के तैयर कर रहे हैं सिक्के वाले जो सीलिंग आती है वो आपको बनानी पड़ी कि सिक्का आपको मिल जाएगा आपको सीधा सीधा इसको बना के तैयर करना पड़ेगा आपके उपर डिपेंड करता है आप चाहें तो विस्टेरिया का सीलिंग बना इसमें चाहें पतंग लटका लेजिए च्छात्री लगा लेजिए इस तरीके से देखिए विष्टेरिया और इसका आप लगा सकते हो पत्ती का लगा सकते हो वो आपके उपर डिपेंड करेगा गाईस आप किस तरीके करना चाहते हो अभी हम आपको बता देते हैं सिक्के तो चार्ज भी बढ़ता जाएगा इसका यूज़ दिन के लिए था अगर नाइट में यूज रहा था तो इसमें पाल लाइट लगा जाते उसका वीडियो भी में आपको आगे दिखाता है लेकिन इसका यूज जो है ऑउनली दिन के लिए होगा था इसलिए हमने दिन का वाई पीछ गजीव दिखाया, उसमें किस तरीके से सपोर्ट डाला गया, पहले नम्मार आप देखिए, यहां से प्याइप डाले गए हैं, यह पूरे जो गजीव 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 गजीव, यहां से अपना मतलब की चोकर में बना गुए है, यहां भी अपना की चोकर मेना, पर चार साइड साथ साथ फिटका है और अपने टेंड वाला पाइप उसका यूज किया है ट्रस्का यूज नहीं किया है सबसे पहले आपको दिखाने जाओं यहां से देखिए सबसे पहले अपने यहां पर सपोर्ट के लिए अपना जो नॉर्मली रोटो कपड़ा है उसका जाएगा यहां पर देखिया यहां पर आपको सपोर्ट सपेश देता है और भी देखा चलता हूं पीछे की तरफ जैसे स्थ पर आप पर ड्याह पर डिया है यहां पर एप शिद्धा जू अपने पंदरा भंदरा फिटके फाइप लगए हूँ उन्हीं पर सपोर्ट डाला ग ग्राउन को पैक किया जाएगा अंदर सीलिक बगेरा बना हुगा है वह भी आपको हमने वीडियो में आगे दिखा और वह भी आपको बता है आगे और दिखाते किस तरीके से सपोर्ट दिया है अब बात करते हैं इस साइट की मैं पूरा तरफ घूमा के आपको दिखाने वाल इसमें लगा दिया जैसे क्विटव करना है आपको पर डिपेंड करता है आप कि बड़ा कपन लगा तो कफड़े से पर सकते हूं सीधा यहां पर देखिए यहां पर सीधा कपड़ा घिचा हुगा है पूरेस तरीके से सपोर्ट दिया है जिससे की टाइट जहां भी मतलग एकर वो पेड़ नहीं हो तो हमको टेंट वाला पाइप गड़ा कि उसको सपोड देना पड़ता है पूरा इस तरीक से सपोड दिया गया है और भी इसमें कपड़ी की बात करेंगा इसका करीब 30,000 रोप इसका इसमें आपको कपड़ा लगने बाला है और इसमें जो पाइप पर डिपेंड करेंगा कितने साइज में आप बनाने वाले उसके उपर रहेगा कितना पाइप लगना पर दे जितना बड़ा जाइज का बने का उससे पैक होगा या कपड़े से पैक कर सकते हो गईस जैसे मैं आपको बता दूँ एक जो 15 फिट कर यहां से है उसमें चार से अगर का सकते हैं अगर कर अब मुझे कोई सोजा हो और सोगाए उस तरी के कोई भी सवाला यहां तो में जो भी लोग आना चाहते हैं अगर अभी नहीं आप आते हैं तो आप हमारे हैं जुलाई में भी आ सकते हो जुलाई में एक जुलाई थे इसे फिर से ट्रैनिंग स्टार्ट होगी मोबाइल नम्मर यहां पर दीगा हुए इससे आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हो कि आने समय में कितना फीस रहेगा किस तरीके से आपके हां तक आ सकते हैं वह सब कुछ के लिए आप मुझे कॉंटेक्ट कर लीजिए और अभी कोई आना चाहता है अभी भी आ सकता है कॉंटेक्ट नम्मर दिया है उस पर जानकरी ले सकते हो वांकि यह पूरा सैटप किस तरीके से बनता है सब कुछ इस वीडियो में बता दिया है फोटोक्राफ के लिए वारी वेबसाइट पर विजिट कीजिए और ऐसे डीटेल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसका कोई पैसा नहीं लगता है यहां पर सब्सक्राइब बटन है उसको दबाद द झाल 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 झाल